किसान बाइयो नमस्कार, मैं सुरिय कान्त, आप सभी का स्वागत करता हूँ भारत एगरी हिंदी उटूब चानल में आज के वीडियो में हम बात करेंगे प्याच की खेती के बारे में आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्याच की फसल की उपर आने वाला जो ट्विष्टेर डिसेज है जिसे हम जलेभी रोग कहते है उसके प्याच की फसल की उपर लक्षन कोन से होते है, कैसे हमें पता चलेगा कि हमारे फसल की उपर जलेभी रोग आया है और आने के बाद उसके नियंतरन के लिए कौन से उपाई करने चाहिए ये भी हम देखेंगे इसलिए किसान भाईयो इस रभी मोसम में अगर आपने प्याज की खेती की है अगर आपके पास प्याज की फसल है तो ये वाला वीडियो आपके लिए बहुत ही महतोपूर्ण होने वाला है मेरी आपसे एक राय है ये वाला वीडियो अंतक देखें चलिए किसान भाईयो बिना किसी देरी के आज की वीडियो के लिए शुरू करते है सबसे पहले देखते हैं यह जो जलेबी रोग है वो किस फपुन के कारण अपनी प्याज के फसल के उपर आता है उस फपुन का नाम है कोलोटर ट्रिकम ग्लियोस पोरिडियोस चलिए किसान भाहियो अब देखते है कि प्याज की फसल के उपर जलेबी रोग के आखिर लक्षन कैसे होते है सबसे पहले आपको प्याज की पत्यों के उपर हलके पीले पानी से भीगी हुए अंडाकार धसे हुए घाव दिकाए देंगे बाद में ये आपको बढ़ते बढ़ते काले कलर के दिखने लग जाएंगे अगर पोधा जलेबी रोग से जादा ही प्रभावित हो जाता है तो पत्या सिकुडनी लगती है वो तूटकर गिरिने लगती है उसके बाद में धीरे धीरे पोरा पोधा सूपकर मर जाता है इसका अगर एक खास लक्षन हम देखे जिसकी वज़े से इसे जलेबी रोग का नाम दिया गया है वो लक्षन है कि अपनी जो पत्या है पोधा की वो कर्लिंग हो जाती है यानि जलेबी आकार की मुड़ जाती है जिसे हमें मुरणा बोलते है तो इसके बाद में पत्तियों के उपर क्लोरासिस भी आपको दिखाई देगा और गरदन का एक असामान्य आकार यानि कोई गरदन चोटी होगी तो ये गरदन का असामान्य आकार भी दिखाई देता है इस तरह से किसान भायो आप बहुत ही आसान तरीके से समझ सकते हो कि अपनी प्याज के फसल के उपर ट्विस्टर यानि जलेबी रोग का प्रकुप हुआ है आप देखते हैं कि इस जलेबी रोग के निवारक और उप्चारात्मक कौन-कौन से उपाय है चले गिसान भायो सबसे पहले बात करते हैं निवारक उपाय के बारे में निवारक उपाय में सबसे पहले आता है जब भी हम प्याज की खेती करें तब खेत का चयन हमें उची जल निकासी के अधार पर करना है यानि खेती में उची जल निकासी की विवस्ता हो खेती करते समय हमें बार-बार फसल चक्रों को अपनाना है यानि बार-बार सेम खेत में यानि उसी खेत में हमें प्याच की खेती हर बार नहीं करनी है एक बार अगर आपने प्याज की खेती की है तो अगले दो मुसम में आपको दूसरी फसल लगानी है इसको कहते है फसल चक्रा अपनाना इसके बाद आपको जल भराव की जो समस्य आती है उससे बचना है हमेशा ध्यान रखना है कि अपने खेत में पानी जमा ना हो उसको जल दिकासी करके हमें निकाल देना है निवारक उपाय में और एक बात हमें ध्यान में रखनी है जब भी हम प्याज की खेती करें वो नरसरी हो या फिर प्लांटेशन हो उस समय किसान भाईयों आपको उठी हुई केरियों का इस्तमाल करना है या फिर बड़े बेड का इस्तमाल करना है इससे होगा क्या प्याज की खेती में अगर पानी जमा होता है तो उसका डारेक्ट इंपक्ट असर आपकी प्याज की खेती उपर नहीं होगा और आपकी प्याच की फसल यानि प्याच के फोदे उस पानी से थोड़े देर के लिए बच जाएंगे किसान भाईयों येते कुछ निवारक उपाई अब बात करते हैं उपचारात्मक उपाई के बारे में मान लीजेए कि आपकी प्याच के फसल के उपर जलेबी रोक का प्रकुप हो चुका है और बहुत ज्यादा मातरा में है अभी आपको जरूरत है चिड़काव की तो कौन से चिड़काव हों प्याच के फसल के उपर कर सकते हैं सबसे पहले इंडोफिल का M45 आता है बहुत अच्छा कवक नाशी है वो आप 500 ग्राम प्रद 200 पानी मिलाकर एक एकड़ प्याच के फसल के उपर चिड़काव के लिए इस्तमाल कर सकते हो इसमें अगर हम दूसरा कवक नाशी देखे तो वो है अवतार जिसमें आपको 400 ग्र मोतार लेना है 200 पानी मिलाना है और एक एकड़ प्याच के फसल के उपर इसका चिड़काव करना है इसके बाद अगर तीसरा कवक नाशी देखे तो वो है सिकसर ये भी बहुत ही अच्छा कवक नाशी है जिसको आपको लगबक 300 से 400 ग्राम लेना है प्रद 200 पानी मिलाना है और एक एकड़ प्याच के फसल के उपर इसका चिड़काव करना है येते कुछ रासाइनिक कवक नाशी अगर आप जैविक खेती करते हो तो आपके लिए भी मेरे पास एक जैविक कवक नाशी है जिसका नाम है डॉक्टर बैक्टोस फ्लोरो जिसमें आपको सुडो मोनस फ प्रबंदन करते हो तो बहुत ही कम खर्चे में आप अपनी प्याच के फसल के उपर आने वाला जो ट्विश्टर डिसीज है या जिसे हम जले भी रोग कहते हैं उसको आप नियंत्रित कर सकते हो चलिए किसान बाहियो जानकारी यह वीडियो यही समाप्त होता है यह जानका करें और साइड वाले बेल आइकॉन को क्लिक करें मिलते हैं एक अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद